तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ the secret book से कुछ ऐसी प्रोसेस, ऐसी टेक्निक्स जो कि आपके रिलेशनशिप को पूरी तरीके से हील कर देंगी। मैं आपके साथ में बहुत सारी टेक्निक शेयर करती हूँ, बहुत सारी success story शेयर करती हूँ और आज the secret book जो कि law of attraction की one of the best selling books में से एक है, जिसने पूरी दुनिया को law of attraction के बारे में सिखाया है, आज उसी बुक से मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताना चाहती हूँ जो कि कम्प्लीटली रिलेशनशिप के ऊपर है। इसे सुनने के बाद में आपके भी जीवन में परिवर्तन आएगा। तो ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए, टेक्निक्स एंड success स्टोरीज़ के लिए, अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए, अपनी विशेष मैनिफेस्ट करने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मेरी और भी वीडियोस मिलती रहे। तो चलिए बात करते हैं the secret क्या कहता है रिलेशनशिप के बारे में। सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पे बताई गई है वो ये है कि जब आप किसी अच्छे व्यक्ति से संबंध बनाना चाहते हो तो यह सुनिश्चित करें कि आपके विचार, शब्द, कर्म और परिवेश आपकी इच्छाओं का विरोध नहीं कर रहे हों। आप इसका मतलब समझो। यहाँ पे साफ-साफ लिखा जा रहा है कि अगर आप अपनी रिलेशनशिप को हील करना चाहते हो या चाहते हो कि कोई व्यक्ति, लाइक, लाइक मान लो आप अपने क्रश को मैनिफेस्ट करना चाहते हो, या आप चाहते हो कि आप अरेंज मैरिज कर रहे हो, अपने सोलमेट को अट्रैक्ट करना चाहते हो, या फिर आप चाहते हो कि आपके पार्टनर हमेशा आपसे प्यार करें, तो आपको अपने विचार, अपने शब्द, अपने कर्म और अपने परिवेश यानी इन्वायरमेंट को उसके अकॉर्डिंग रखना होगा। यानी कि अगर आप चाहते हो कि आपको प्यार मिले तो आपको अपने अंदर प्यार को क्रिएट करना होगा, आपको सबसे प्यार करना पड़ेगा। और आगे मैं आपको इसके बारे में और भी अच्छे से बताती हूँ। जैसे the secret में ही लिखा हुआ है, आपकी सारी खुशी प्रेम की फ्रिक्वेंसी पर है, जो सर्वोच्च और सबसे शक्तिशाली फ्रिक्वेंसी है। आप प्रेम को अपने हाथ में थामे नहीं रख सकते, आप तो इसे सिर्फ अपने दिल में महसूस कर सकते हैं। आप यह अस्तित्व की अवस्था है। आप लोगों द्वारा प्रेम की अभिव्यक्ति के प्रमाण देख सकते हैं, लेकिन प्रेम एक भावना है और सिर्फ आप ही प्रेम की उस भावना को संचारित और प्रेषित कर सकते हैं। प्रेम की भावनाएँ उत्पन्न करने की आपकी योग्यता असीम है और प्रेम करते समय आप ब्रह्मांड के पूरे सामंजस्य में होते हैं। यानी कि जब आप प्यार करते हो, लाइक आप किसी को भी प्यार करो, लाइक आप किसी थिंग को करो, किसी व्यक्ति को करो या किसी को भी प्यार करो, जब आप प्यार की फ्रिक्वेंसी पर होते हो तो आप ब्रह्मांड के साथ सामंजस्य पर होते हो। इसीलिए जब आप अच्छा फील करते हो, प्यार को फील करते हो, तो आपके साथ अच्छी चीज़ें होना भी शुरू हो जाती हैं। यहाँ पे एक सजेशन भी दिया गया है, जिस भी चीज़ से प्रेम कर सकते हो करें, यानी कि आपको वेट नहीं करना है, आपको तो प्यार की फ्रिक्वेंसी तक पहुँचना है। तो आप जिस भी चीज़ से प्यार कर सकते हो करो, इससे आपकी हर रिलेशनशिप हील होगी, हर रिश्ता जो है ना आपका वो सुधरेगा, बदलेगा, चीज़ें आपके जीवन में बदलेंगी। इसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि जिस भी व्यक्ति से प्रेम कर सकते हो करें, और यहाँ पे बोला गया है कि सिर्फ उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करें जिसने आप जिनसे आप प्रेम करते हो। प्रेम ही प्रेम महसूस करें। अगर आप अपने रिलेशनशिप को हील करना चाहते हो तो एक बात अपने ध्यान में आपको रखनी होगी कि सिर्फ और सिर्फ प्यार पर आपको फोकस करना पड़ेगा। अब आप सोचिए कि आप अपने रिलेशनशिप को तो हील करना चाहते हो, लेकिन पूरे दिन आपकी फ्रिक्वेंसी क्या होती है, पूरे दिन आपकी भावनाएँ कैसी होती हैं। अगर आप प्यार चाहते हो तो फोकस भी आपको प्यार पे शिफ्ट करना पड़ेगा। आप दुखी होकर के प्यार को अपने जीवन में अट्रैक्ट नहीं कर सकते। इसीलिए यहाँ पे बताया गया है कि आप पाएंगे कि खुशी और प्रेम आपकी ओर लौट रही हैं कई गुना होकर। आकर्षण का नियम आपकी ओर और ऐसी ज़्यादा चीज़ें भेजेगा जिनसे आप प्रेम कर सके। तो ना सिर्फ आपकी रिलेशनशिप हील होगी, बल्कि आपके लाइफ में ऐसी बहुत सारी चीज़ें आना, लाइक अट्रैक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगी जो कि आपके लाइफ को प्यार से, खुशियों से भर देंगी। तो अगर आप अपने रिलेशनशिप को हील करना चाहते हो तो आपको अपने एटीट्यूड में, अपने बिहेवियर में एक बहुत बड़ा परिवर्तन ये करना होगा कि आपको अपना ध्यान जो है, अपना फोकस जो है शिफ्ट करना पड़ेगा दुख से खुशियों की ओर, ठीक है, फियर से लव की ओर। प्यार करना पड़ेगा, ठीक है। आपको हर उस चीज़ को प्यार देना पड़ेगा जिसे आप दे सकते हो। अपना ध्यान शिफ्ट करना पड़ेगा प्यार की तरफ। और अगर आप ऐसा नहीं कर पा रहे हो तो उसके लिए बहुत सारी टेक्निक्स हैं जो कि आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी, तो आप वो ज़रूर फॉलो करो। एंड हाँ, यहाँ पे आपने सीखा कि जब आप प्यार को सेंड करते हो तो यूनिवर्स भी आपको प्यार लौटाते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर रिलेशनशिप ख़राब हुई है तो प्यार की कमी की वजह से हुई है। तो आज अभी इसी वक्त से आप अपने एटीट्यूड में चेंज लाना स्टार्ट कीजिए, उन चीज़ों पर फोकस कीजिए जिनसे आप प्यार करते हैं। चलिए बात करते हैं कि आगे यहाँ पे क्या बताया गया है। यहाँ पे सेकंड चीज़ बताई गई है, आपको खुद पर काम करने की ज़रूरत है। जब तक आप खुद को नहीं भर लेते तब तक आपके पास किसी दूसरे को देने के लिए कुछ भी नहीं होता है। इसका मतलब क्या है, अगर आप चाहते हो कि आपके पार्टनर आपसे प्यार करे, खुशियाँ दे आपको, आपको वैल्यू करे, तो आपको खुद पर काम करना पड़ेगा। कैसे करोगे काम, आगे बताया गया है। हाँ, बताया गया है खुद से प्रेम और सम्मान का व्यवहार करें। इससे ऐसे लोग आकर्षित होंगे जो आपसे प्रेम और सम्मान का व्यवहार करेंगे। यानी कि अगर आप खुद को प्यार देते हो, सम्मान देते हो, सेल्फ लव करते हो, सेल्फ फीलिंग करते हो, तो आपकी ओर वैसे ही लोग एक तो अट्रैक्ट होंगे। सेकंड कि आपके जो पार्टनर है अगर वो ठीक ठाक बिहेव नहीं भी करते तो वो भी सुधर जाएंगे। आगे बात करते हैं क्या बोला गया है, जब आप खुद के बारे में बुरा महसूस करते हो तो आप प्रेम के रास्ते में बड़ी बाधा खड़ी करते हो, ऐसी स्थितियों और लोगों को आकर्षित करते हो जो आपको बुरा महसूस कराएंगे। तो ये तो आप रिलेट भी कर सकते हो कि जब आप खुद के बारे में बुरा फील करते हो, बहुत से लोग अवेयर होते हैं, बहुत से लोग अवेयर नहीं होते हैं। तो अगर आप खुद के बारे में बुरा फील करते हो, खुद को गिल्टी मानते हो, क्रिटिसाइज़ करते हो, जज करते हो किसी भी तरीके से, तो याद रखिए कि कुछ ना कुछ ऐसी परिस्थितियाँ आकर्षित होंगी जिससे कि आप बुरा फील करो। इसके साथ ही कुछ ऐसा आपके पार्टनर कर सकते हैं, कुछ लोग ऐसा आपके साथ कर सकते हैं जिससे आपको बुरा फील हो, इसीलिए आपको ये चीज़ भी छोड़नी पड़ेगी। आगे पॉइंट ये है कि उन गुणों पर ध्यान केंद्रित करें जिन्हें आप खुद में पसंद करते हैं। तो यहाँ सॉल्यूशन भी बताया गया है कि कैसे आप चेंज कर सकते हो कि उन गुणों पर आपको ध्यान केंद्रित करना पड़ेगा जिन्हें कि आप खुद में पसंद करते हो।
आकर्षण का नियम आपको अपने ऐसे और ज़्यादा गुण दिखा देगा जो आपको पसंद होंगे। तो ये हीलिंग का एक मेथड यहाँ पे बताया गया। मैंने इस वीडियो में बहुत सारे हीलिंग मेथड बता दी जो कि डायरेक्ट इस बुक से है। चलिए लास्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, जहाँ बताया गया है कि किसी भी संबंध को सफल बनाने के लिए सामने वाले के अवगुणों पर नहीं, गुणों पर ध्यान केंद्रित करें। जब आप शक्तियों पर ध्यान केंद्रित करते हैं तो वो तो आपको वे ज़्यादा मिलेंगी। यानी कि आप अपने पार्टनर के जो अवगुण है उस पर ध्यान केंद्रित करने की जगह, या फिर जो सिचुएशन आपकी चल रही है उस पर ध्यान केंद्रित करने की जगह डायरेक्ट अपने जो ध्यान है उसको शिफ्ट करिए और उस ध्यान को अच्छी चीज़ों पे लगाइए, गुणों पर लगाइए, और आप देखोगे कि चीज़ें आपके लिए बदलना शुरू हो गई हैं। तो ये थी the secret book की टेक्निक्स जिसकी हेल्प से आप अपने रिलेशनशिप को हील कर सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, आपने कुछ सीखा है और लाइफ में अप्लाई कर रहे हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएं। और साथ में आपने क्या-क्या सीखा मुझे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टा या जीमेल के थ्रू कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको हमेशा ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन या स्क्रीन पर मिलती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much watching this video and I love you all.